दोस्तों, मैं हिंदी धारावाहिक Manavta Ki Adbhut मिसाल का भाग दो प्रारंभ कर रहा हूँ। जेम्स विलायत गया, वहाँ वह पाँच साल तक पढ़ता रहा। पहले ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से बीए का पास किया, फिर आईसीएस की परीक्षा पास की। उसकी धर्म की माता हजारों रुपये खर्च के बराबर भेजती रही। वह उसे पुत्र मानती रही। पुत्र ने पाँच सौ रुपये मांगा तो माता ने सात सौ रुपये भेज दिए कि मेरा लड़का परदेश में है, कोई तकलीफ न हो उसको। उधर कुछ लोगों ने जिम्मेदारी की मुनाफे का रुपया हड़प लिया। कुछ लोगों ने बाकी ज़मीन ले ली और पैसा कर्ज पर दे करके उनका जो है सारा सामान ले लिया। गांव के तीन जमींदार और भी थे, मिश्र जी थे, दुबे जी थे और एक लाला जी थे, जिन्होंने पाँच साल में सारी जिम्मेदारी कर्ज देकर रेहन पर करा ली। बदमाशों ने शास्त्री जी के को यह कह कर के सामान अपने घर रखवा लिया कि आप अकेली हैं, चोरी हो जाएगी, आप सामान मेरे यहाँ रख दीजिए। अब केवल शास्त्री जी के पास केवल एक मकान बचा। उसी समय मिस्टर जेम्स कलेक्टर बनकर मथुरा आए। आठ दिन मथुरा रहकर दौरा का हुक्म कर दिया। सबसे पहले आप हरिपुर जा पहुँचे, जहाँ पर ललित बनकर वो पहले शिशुकाल की अवस्था में खेला कूदा करते थे। गांव के बाहर एक बाग में पड़ाव डाल दिया। सुबह के समय धोती कुर्ता पहनकर छड़ी हाथ में लेकर जेम्स कलेक्टर के रूप में नहीं गए, वह कुर्ता धोती पहन करके अम्मा के दर्शन के लिए चले। मकान के भीतर जाकर पुकारा, अम्मा ललित तू आ गया। यह कहती हुई एक बुढ़िया बाहर आई। माता ने लड़के को हृदय से लगा लिया।